तो चलो फटाफट हेडिंग लगा दो आपके wheat stone wheat stone सेतु, wheatstone सेतु, wheat stone bridge. Clear? तो wheatstone सेतु के बारे में देखो, सबसे पहले हम बात करते हैं wheatstone सेतु दिखता कैसे है ना, इसके बारे में देखेंगे हम दिखता कैसे है। तो आप देखो यहाँ पर मैं जो है ऐसे चार डॉट लगा रहा हूं और चार डॉट लगाकर एक bridge बना देता हूं, ठीक है। तो ये आपके पास एक resistance है, यहाँ पर ये एक resistance है, इसके अलावा ये एक resistance है और यहाँ पर आपके एक resistance ये रहा। इस तरीके से resistance जुड़े हुए हैं। क्लियर? अभी आप देखना यहाँ पर ये जो है ये वाला resistance, इसे मैं बोल रहा हूँ पी resistance है, है ना। ये आपके पास क्या है, क्यू है, ठीक है। ये आपके पास क्या है, आर है, और ये resistance जो है वो एस resistance. यहाँ पर एस जो है वो स्टैंडर्ड resistance है, वेरिएबल resistance है। तो ये मैंने इसको क्या कर दिया, वेरिएबल बना दिया, ठीक है ना, पी क्यू आर एस, ठीक है। अभी जो है इसको हम क्या करते हैं, थोड़ा सा आ, ये आपके पास क्या है, सर्किट है, और इस सर्किट को हम थोड़ा सा छोटा कर लिया मैंने। और इधर देखना यहाँ पर क्या किया मैंने, इसको स्रोत से जोड़ दिया, इस तरीके से जोड़ दिया। अभी आप देखना ये आपके पास क्या होगा, ये होगा ए, ये होगा बी, ये होगा सी और ये होगा डी, ठीक है। बीच में हमने क्या करना है, बीच में एक मैंने आपके कुंजी लगाई, ठीक है, ये कुंजी, और यहाँ पर एक गैल्वेनोमापी जोड़ दिया, ये यहाँ पर आपके गैल्वेनोमापी जोड़ दिया। अच्छा, यहाँ पर भी एक कुंजी लगाएंगे अपन, तो इस जगह पर मैंने एक कुंजी यहाँ लगा रखी है, ठीक है। ये कुंजी जो है, इस कुंजी का नाम है के वन, ये आपके पास है के वन, और एक कुंजी मैं यहाँ लगा रहा हूं और ये आपके पास है के टू। क्लियर? ये मैंने इसको क्लोज कर दिया। wheatstone bridge bridge का सर्किट आपके अरेंजमेंट हो चुका है, ठीक है। अभी जो है हम आगे बात करते हैं। अब देखो, जैसे यहाँ से आप current कंडक्शन करोगे, तो मान लेते हैं कि सिस्टम में current कंडक्शन स्टार्ट हुआ, तो सिस्टम में current कंडक्शन स्टार्ट हुआ और इस तरीके से आपके धारा का प्रवाह होना चालू हुआ। क्लियर? इस तरीके से धारा का प्रवाह होना चालू हुआ। अच्छा, इनसे परिचय करवा देता हूं मैं आपका कि P क्या है, Q क्या है, R क्या है, S क्या है, K1 क्या है, K2 क्या है, K1 क्यों लगाया है, है ना, क्योंकि काफी सारे क्वेश्चन जो है वो यहीं से आते हैं। अभी फिर उसके बाद क्या है, मैं इसको भी क्लोज कर दूंगा, ये मैंने इसको भी क्लोज कर दिया, ठीक है। चलो P और Q से आपका परिचय करवाते हैं कि P और Q basically है क्या। अब देखना, ये जो P और साथ में ये आपके पास Q जो है, ये होता है आपके पास आनुपातिक भुजा। इसको क्या बोलते हैं हम, रेशो आर्म बोलते हैं, आनुपातिक भुजा बोलते हैं। क्लियर? तो ये हमारे पास क्या है, ये है आनुपातिक आनुपातिक भुजा है। हम क्या बोलेंगे? आनुपातिक भुजा। क्लियर? ये आपके पास आनुपातिक भुजा रेशो आर्म है। क्लियर? अभी आप देखना यहाँ पर आनुपातिक भुजा के रेस्पेक्ट में आपसे काफी सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। भैया आनुपातिक भुजा में आप जो रेशो है वो कैसे सेट करोगे? अब देखो आनुपातिक भुजा में P और Q basically है तो resistance है ना, तो P और Q जो है वो वास्तव में है क्या? बोले P और Q जो है resistance है, ठीक है। तो ये resistance जो है आपको पता होना चाहिए कि P और Q जो है वो आपके पास क्या है, प्रतिरोध है। अब यहाँ जो प्रतिरोध का मान सेट करोगे उस हिसाब से आपके P बटा Q निकल कर आ जाएगा। तो आप जो रेशो अब बोल रहे हो, है ना, रेशो आर्म का आपके पास क्या है, रेशो बोल रहे हो, तो ये आपके रेशो, रेशो बेसिकली आपके P by Q का रेशो है। और ये रेशो हम सेट कैसे करते हैं, एक रख सकते हैं, ठीक है, इसके अलावा दस रख सकते हैं, आप जो है ये रेशो सौ रख सकते हो, आप ये रेशो एक हजार रख सकते हो, ठीक है ना, आप ये रेशो आपके पास क्या है दस हजार रख सकते हो, ठीक है। इस तरीके से हम रेशो सेट करते हैं। क्लियर? तो P और Q जो है वो क्या है, resistance है। इन resistance की वैल्यू के हिसाब से रेशो आ जाएगा, है ना, इन resistance की वैल्यू के हिसाब से रेशो आ जाएगा। और रेशो बेसिकली क्या है, P बटा Q का मान। रेशो क्या है आपके पास, P बटा Q का मान, ठीक है। और P बटा Q का रेशो जो है हम डिफॉल्ट सेट कैसे कर सकते हैं, वन रेशो सेट कर सकते हैं, दस कर सकते हैं, आपके सौ, आपके हजार, दस हजार आपके रेशो सेट किया जा सकता है। चलो आगे बात करते हैं अपन। यहाँ तक अगर आपने नोट डाउन कर लिया है, आपको पता होना चाहिए कि यहाँ पर आपके इनवर्स रेशो भी सेट किया जाता है। देखो अगर मान लो आप मध्यम मान के प्रतिरोधों की गणना कर रहे हो ना, तो हमें आपके पास ये रेशो सेट करने हैं। लेकिन अगर आप लो resistance मेजरमेंट कर रहे हो तो हम क्या करते हैं, आपके पास इनवर्स रेशो का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो आप देखना यहाँ पर रेशो जो है, यहाँ पर रेशो जो है, जैसे कि मान लो मैं पहला रेशो सेट कर रहा हूं, inverse ratio, inverse ratio, inverse ratio. एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा गया कि निम्न में से कौन सा इनवर्स रेशो है। ऑप्शन जो था वो था एक पॉइंट एक, दस और आपके पास सौ। तो वहां पर पॉइंट वन जो था उस पर राइट लगाना था इनवर्स रेशो। अब देखो इनवर्स रेशो बेसिकली होगा क्या, ये आपके पास एक बटा दस जो है वो एक इनवर्स रेशो है, एक बटा दस जो है वो क्या है, एक इनवर्स रेशो है। अब देखो एक बटा सौ जो है ये भी एक इनवर्स रेशो है, एक बटा एक हजार जो है वो भी एक इनवर्स रेशो है। आपका जो क्वेश्चन बना वो कहां से बना, आपका क्वेश्चन इस जगह से बना। आपका क्वेश्चन जो बना वो इस जगह से बना कि आप बताइए निम्न में से कौन सा इनवर्स रेशो है, ठीक है ना, और उस इनवर्स रेशो में आपको ऑप्शन जो दिया गया वो ये था, ठीक है, कि इनवर्स रेशो का मान बेसिकली क्या है, बोले इनवर्स रेशो का मान ये है। लेकिन ध्यान रखना लो resistance मेजरमेंट के लिए हम wheat stone bridge का इस्तेमाल नहीं करते हैं, क्योंकि मापन में त्रुटि प्रदर्शित करता है, क्योंकि मापन में त्रुटि प्रदर्शित करता है, इसलिए लो resistance मेजरमेंट के लिए हम आपके इसका उपयोग नहीं करते हैं। क्लियर? तो अभी आपके क्या है, हम बात करते हैं P और Q के बारे में, हमें पता लग गया कि ये क्या है, आनुपातिक भुजा है। ठीक है, P और Q क्या है, आनुपातिक भुजा है। इसके अलावा हमें और क्या पता लग गया, बोले आ, चलो ओके विजय मालो, मैं इसी चीज को लेके थोड़ा सा डाउट में था कि भाई ऑडियो क्लियर है या नहीं है, अभी कंफर्म हो गया ऑडियो क्लियर है और वीडियो भी क्लियर है, है ना। तो चलो अभी स्टार्ट करते हैं अभी अपन। और wheat stone bridge अपना चल रहा है और wheat stone bridge के अंदर हम यहाँ पर ये चीज डिस्कस कर चुके हैं। हाँ चलो वापस देखना, यहाँ पर आपको आनुपातिक भुजा और आपके इनवर्स रेशो के बारे में पता लग गया। अच्छा ये जो है ये गैल्वेनोमापी है, ठीक है, इसको हम क्या बोलेंगे, ये गैल्वेनोमापी है। तो ये रहा आपके पास गैल्वेनोमापी, ये आपके पास जो है ये क्या है आपके गैल्वेनोमापी। तो ये रहा आपके गैल्वेनोमापी, ये गैल्वेनोमापी होगी, ठीक है। अच्छा K1 का प्रयोजन क्यों किया जाता है, आप देखना इस गैल्वेनोमापी के श्रेणी क्रम में मैंने एक कुंजी लगा रखी है, कुंजी K1। आपसे सिंपल एक क्वेश्चन पूछा जाता है यहाँ से, इस डायग्राम डायग्राम से काफी सारे क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, ठीक है ना। तो डायग्राम जब आप बनाओ तो उस वक्त इन सारे क्वेश्चन एक बार रिकॉल जरूर करना कि यहाँ से क्या क्या क्वेश्चन आ सकता है। अब देखो K1 जो है वो आपके गैल्वेनोमापी की सुरक्षा के लिए प्रयोग की जाती है। आपने देखा होगा जब मैंने सर्किट बनाया उस वक्त मैंने K1 पहले क्लोज नहीं किया था, पहले मैंने K2 को क्लोज किया, फिर मैंने सर्किट resistance संभाले और फिर बाद में जाकर आपके क्या है मैंने K1 को क्लोज किया था। ठीक ऐसा ही हम तब भी, भी करते हैं जब हम आपके प्रैक्टिकल करते हैं। ऐसा नहीं कि गैल्वेनोमापी के अंदर हमने आपके जो कुंजी है उसको पहले क्लोज कर दिया और फिर उसके बाद आपके K2 को डायरेक्ट ऑन कर रहे हैं। पहले हम K2 को ऑन करेंगे, resistance और रेशो वगैरह सेट करेंगे और फिर उसके बाद जब हम प्रयोग स्टार्ट करना है इस K1 को क्लोज करके फिर प्रयोग स्टार्ट करेंगे आपके S की सहायता से। ये आपके प्रोसेसर होता है। तो इसका मतलब ये क्यों लगाई जाती है, बोले ये सुरक्षा हेतु लगाई जाती है, है ना। इसका अगर क्वेश्चन पूछता है आपसे कि भैया K1 का प्रायोजन क्या है, तो आप बोलोगे K1 का प्रायोजन जो है वो है सुरक्षा हेतु, ठीक है, सुरक्षा हेतु इसका इस्तेमाल किया जाता है। ये रहा, क्लियर। तो अभी एक चीज क्लियर हो गई, आनुपातिक भुजा हो गई, इसमें आपके पास क्या है, ये रेशो हो गया, इनवर्स रेशो हो गया। इनवर्स रेशो के बाद हम इस आर से आपका परिचय करवाते हैं। ये जो आपके पास आर है ना, ये आपके अज्ञात प्रतिरोध है, ठीक है ना। आर का मान जो है वो आपके पास क्या है, अज्ञात प्रतिरोध है। तो ये रहा आपके अज्ञात प्रतिरोध।
अज्ञात प्रतिरोध जिसका मान आपने ज्ञात करना है, ये है आपके अज्ञात प्रतिरोध आर। और ये एस जो है ना, एस, एस बेसिकली क्या है, ये है मानक ज्ञात परिवर्तनीय प्रतिरोध। एस क्या है आपके पास, मानक ज्ञात परिवर्तनीय प्रतिरोध। तो इसको हम बोलेंगे मानक, मानक ज्ञात परिवर्तनीय, परिवर्तनीय, परिवर्तनीय प्रतिरोध, प्रतिरोध एक स्टैंडर्ड नॉन resistance है जिसको हम चेंज करके क्या करेंगे आपके, इस wheatstone bridge को बैलेंस करने की कोशिश करेंगे। आप खुद बताओ यार, अगर मान लो सारे के सारे मैं फिक्स पैरा फिक्स रख दूं तो इस सर्किट को ऑन करते से जिस भी स्टेज पर ही उसी स्टेज पर स्टेबल रहने वाला है, अप एंड डाउन नहीं होगा। अभी इसको अप एंड डाउन करने के लिए मुझे कोई ना कोई पैरामीटर तो छेड़ना ही पड़ेगा। ये पैरामीटर वो है जिससे आपके, जिसको आपको निकालना है, ठीक है ना। अभी ये वो है जिससे आपने एक फिक्स रेशो सेट किया हुआ है, तो पक्की बात है इसको आपको वेरिएबल बनाना पड़ेगा और इसको हमने इसीलिए परिवर्तनीय वेरिएबल बनाया है। तो बेसिकली ये है क्या, स्टैंडर्ड वेरिएबल resistance है ना, स्टैंडर्ड वेरिएबल नॉन resistance है। तो ये नोन है और ये आपके पास क्या है, अननोन है। क्लियर, यहां तक आपको चीजें क्लियर हो गई होगी, है ना। और ये आपके पास स्रोत है, है ना। इसको हम क्या बोलेंगे कि ये जो है ये हमारा क्या है, स्रोत है। चलो अभी स्रोत वगैरह सब, सब चीजें क्लियर हो गई है आपके, है ना। आगे बढ़ते हैं अपन। अब आप देखना जैसे आप इसको चालू करते हो, यहां तक आप नोट डाउन कर लो फटाफट, है ना, और फिर हम आगे बढ़ते हैं। अभी हम आगे बात करते हैं तो कुछ पॉइंट पढ़ते हैं और उस पॉइंट को आपके लिखते हैं। जैसे कि पहला पॉइंट डिस्कस कर रहा हूं मैं आपके साथ। आपको पता होना चाहिए कि wheatstone bridge जो है उसका इस्तेमाल आप क्यों करते हो। wheatstone bridge किस प्रिंसिपल आधारित, किस प्रिंसिपल पर आधारित होता है, ठीक है ना। wheatstone bridge जो है आपके पास शून्य विक्षेप सिद्धांत पर आधारित होता है, है ना। तो हम क्या बोलेंगे, पहला पॉइंट कि wheatstone bridge जो है वो शून्य विक्षेप सिद्धांत पर आधारित होता है। तो यहां पर हम लिखेंगे आपके wheat stone सेतु bridge, है ना, wheatstone bridge, शून्य विक्षेप सिद्धांत, शून्य विक्षेप, विक्षेप सिद्धांत, शून्य विक्षेप सिद्धांत पर आधारित होता है, पर आधारित, आधारित होता है, ठीक है ना, आधारित होता है। तो आपको एक बात मिला, शून्य विक्षेप सिद्धांत, जिसको इंग्लिश में कहते हैं जीरो पोटेंशियल प्रिंसिपल। आप ध्यान रखना, पढ़ाई का एक तरीका है कि आपको जो भी शब्द पढ़ने को मिले, देखने सुनने को मिले, है ना, आप उसके बारे में जानने की जिज्ञासा रखें। उसके बारे में जितना ज्यादा जानोगे उतना ज्यादा फायदा होगा। यहाँ जगह जगह से एमसीक्यू बन सकता है, कोई फिक्स नहीं है कि यार यहाँ से एमसीक्यू बन जाएगा।
आपकी जितनी बढ़िया नॉलेज होगी आप उस एमसीक्यू को उतना बढ़िया अटेंड कर लोगे। नॉलेज कम होगी तो उस एमसीक्यू को अटेंड करने में परेशानी होगी, फिर बस यही होगा कि हाँ बी उत्तर राइट है। अभी उत्तर क्यों राइट है पता नहीं है, है ना। ए सी और आपके पास क्या है, डी उत्तर क्यों गलत है ये आपको पता नहीं है। तो बी उत्तर राइट है क्यों, ये भी पता होना चाहिए। ये बाकी के क्यों गलत है वो भी पता होना चाहिए, है ना। मतलब आपके कॉन्सेप्ट अगर क्लियर होंगे ना तो आप ये चीजें बहुत आसानी से कर पाओगे। तो जैसे कि मान लो यहाँ पर एक चीज आया शून्य विक्षेप सिद्धांत, ये तो पता लग गया कि wheatstone bridge किस प्रिंसिपल पर आधारित है, बोले wheatstone bridge शून्य विक्षेप सिद्धांत पर आधारित है, जीरो पोटेंशियल प्रिंसिपल पर आधारित है। अभी मैं देख रहा हूं जीरो पोटेंशियल प्रिंसिपल होता क्या है। अब वो किसी भी बंद परिपथ की वह अवस्था जब उस परिपथ में स्थित किन्हीं दो बिंदुओं के बीच विभव का मान समान होता है, आपके क्या कहलाती है, शून्य विभव की अवस्था कहलाती है। और इस अवस्था में आपके पास उन दोनों बिंदुओं के बीच जुड़े आपके पास जो भी एलिमेंट है, है ना, उसमें प्रवाहित धारा आपके पास क्या होगी, शून्य होगी, ठीक ना। और इसीलिए इसे हम क्या बोलते हैं, जीरो पोटेंशियल प्रिंसिपल कहते हैं। तो अभी आप देखो मैं आपसे क्या बोल रहा हूं, बोले अभी गुरुजी ज्यादा समझ में नहीं आया, बस आपने फटाफट बोल दिया और समझा दिया, ठीक है। अभी जैसे कि मान लो मैं यहाँ पर आपसे कह रहा हूं कि ये जो है एक सर्किट का छोटा सा पोर्शन है, एक छोटा सा भाग है, है ना। और यहाँ पर मेरे को क्या है V1 पोटेंशियल मिल रहा है और यहाँ पर आपके क्या है मेरे को V2 पोटेंशियल मिल रहा है। अब आप देखो अगर V1 पर पोटेंशियल V2 के पोटेंशियल के बराबर होगा, है ना, अगर V1 और V2 पर पोटेंशियल की वैल्यू समान होगी तो यहाँ पर किसी प्रकार का इलेक्ट्रिक प्रेशर जनरेट नहीं होगा, है ना। तो मैं क्या बोलूंगा कि इस पॉइंट और इस point, this is the small a और दिस इज स्मॉल b, तो ए और बी जो है वो समविभव के बिंदु है। ए और बी जो है वो क्या है, समविभव, समविभव बिंदु है। अब समविभव बिंदु है से मतलब क्या है कि ए व बी पर पोटेंशियल डिफरेंस नहीं है, इलेक्ट्रिक प्रेशर नहीं है। तो हम क्या बोल सकते हैं यहाँ पर, ए अर्थात, इसका मतलब क्या हुआ, अर्थात मैं समझता क्या हूं आपके समविभव होने से, मतलब ये नहीं कि समविभव है तो समविभव है का मतलब क्या है ना, आपके ए तथा बी पर, बी पर आपके इलेक्ट्रिकल जो आपके पास प्रेशर है, है ना, इलेक्ट्रिकल जो आपके पास प्रेशर है ये आपके वैद्युतिक दबाव, वैद्युतिक, वैद्युतिक दबाव, दबाव, या फिर आप बोल सकते हो पोटेंशियल डिफरेंस, या फिर हम क्या बोल सकते हैं पोटेंशियल, पोटेंशियल डिफरेंस, पोटेंशियल डिफरेंस आपके पास क्या है, शून्य है, शून्य है। अब आप सिंपल देखना कि अगर आपके पास क्या है, इलेक्ट्रिक जो प्रेशर है, मतलब ध्यान रखना हर चीज मूव क्यों कर रही है, हर चीज एक जगह से दूसरी जगह पे शिफ्ट क्यों हो रही है, क्योंकि वो कहीं ना कहीं दबाव में है, है ना। अभी उदाहरण के तौर पर इस रूम में अगर मान लो मैं बहुत ज्यादा प्रेशर जनरेट कर दूं, या मान लो इस क्लास के अंदर मैं बहुत ज्यादा प्रेशर जनरेट कर दूं, तो नो डाउट आप इस क्लास से क्विट कर जाओगे, ठीक है। आप इस क्लास में क्यों हो? क्योंकि बाहर की तरफ जो आपको सोशल प्रेशर लगा हुआ है, घर पर जो प्रेशर लगा हुआ है कि यार फटाफट पढ़ लो पढ़ लो पढ़ लो, एग्जाम आने वाला है, आपका जो है, अ, हमें सिलेक्शन चाहिए, अगर नौकरी नहीं लगी तो ऐसा और वैसा फलाना ढिकाना, ठीक है, तो आप उस प्रेशर में हो। जब आप इस क्लास में बैठते हो और आपको पता चलता है कि यार इलेक्ट्रिकल काफी सारा आएगा और ये फैकल्टी पढ़ा रही है जो एग्जाम में आपके वैसा का वैसे आएगा, तो आप यहाँ बैठने से उस प्रेशर को घटा हुआ महसूस करते हो, वो प्रेशर कहीं ना कहीं आपको रिलीज हो जाता है, इसीलिए आप इस क्लास में बैठे हुए हो, नो डाउट, ठीक है ना। मैं यहाँ पढ़ा हूं और फिर आपको और प्रेशर बना दूं तो पक्की बात है आप यहाँ से भी शिफ्ट हो जाओगे। तो बेसिकली शिफ्ट चीजें कैसे हो रही है, शिफ्ट हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ चीजें शिफ्ट हो रही है, है ना। तो चीजें जो है अधिक प्रेशर से कम प्रेशर की तरफ हो रही है। मतलब आप सोचो कि अगर मैं इस रूम के अंदर जो है आपके ये छोड़ दूं तो वो जिस कोने में होगा उस कोने में आप नहीं होंगे, आप उस कोने से भगोगे और दूसरे कोने की तरफ जाओगे जहां पर वो नहीं होगा, है ना। बस मैं वही कहना चाह रहा हूं। तो अभी आप देखना, चूंकि प्रेशर आपके पास क्या है, सेम है, इसलिए प्रकार से किसी प्रकार का कोई मूवमेंट नहीं होगा, तो यहाँ पे current कंडक्शन जो है वो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। current कंडक्शन जो है वो क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। तो अभी धारा प्रवाह जीरो हो जाएगा, और धारा प्रवाह जीरो जो है वो कहाँ होता है, वो आपके पास ओपन सर्किट में होता है। इसका मतलब ए और बी का सर्किट जो है, ए और बी के बीच में सर्किट का जो पार्ट है वो ओपन सर्किट की भांति व्यवहार करता है। ये आपके पास क्या है, ओपन सर्किट की भांति व्यवहार करता है, व्यवहार करता है, ठीक है ना, ओपन सर्किट की भांति व्यवहार करता है, करता है। तो अभी आपको एक बात पता चली कि यार ये क्या होता है, बोले जो wheat stone bridge है ना वो शून्य विक्षेप सिद्धांत पर आधारित होता है। अभी शून्य विक्षेप सिद्धांत क्या होता है, बोले परिपथ में स्थित आपके बिंदुओं, परिपथ में स्थित किन्हीं दो बिंदुओं पर यदि विभव का मान समान हो तो उन्हें समविभव बिंदु कहते हैं और उनके बीच प्रवाहित धारा का मान शून्य होता है, और इसे ही हम क्या कहते हैं, शून्य विक्षेप सिद्धांत कहते हैं। दोबारा फिर बोल रहा हूं, ध्यान से सुनना, साथ में मैं लिखवा भी रहा हूं, इसे आप नोट डाउन कर देना। जीरो पोटेंशियल प्रिंसिपल जो है आप दूसरी बार पढ़ रहे हो, अगर आपको ध्यान हो तो। पहली बार आपने ये प्रिंसिपल पता है कहाँ पढ़ा था? पहली बार आपने ये प्रिंसिपल पढ़ा था आपके एचपी नंबर वन में, जब मैंने जीरो पोटेंशियल प्रिंसिपल का इस्तेमाल कर कर आपके सर्किट, बहुत सारे इक्विवेलेंट सर्किट निकाले थे। वहाँ देखो हमने इस्तेमाल किया था मिरर मेथड इस्तेमाल किया था, सर्किट रिडक्शन मेथड इस्तेमाल किया था, इसके अलावा हमने फोल्डिंग मेथड इस्तेमाल किया था, ठीक है ना। एक wheatstone प्रिंसिपल पर बेस्ड वाले जो क्वेश्चन है वो भी किए थे अपन ने। तो वहाँ हमने एक बार आपके साथ wheatstone bridge, wheatstone आपके, वहाँ हमने एक बार आपके जीरो पोटेंशियल प्रिंसिपल जो है वो आपके साथ डिस्कस किया हुआ है, है ना। तो चलो एक बार लिखवा देता हूँ ये वाला सिद्धांत। परिपथ, परिपथ में स्थित, परिपथ में स्थित किन्हीं, किन्हीं दो बिंदुओं, दो बिंदुओं, परिपथ में स्थित किन्हीं दो बिंदुओं के बीच, के बीच यदि विभव का मान समान हो, यदि विभव का मान समान हो, समान हो, तो परिपथ में स्थित किन्हीं दो बिंदुओं के बीच विभव का मान समान हो तो उनके बीच प्रवाहित धारा का मान शून्य होता है। तो उनके बीच, उनके बीच प्रवाहित, प्रवाहित धारा, प्रवाहित धारा का मान, का मान शून्य होता है, शून्य होता है। ठीक है, इन्हें, इन्हें आपके समविभव बिंदु कहते हैं, है ना। इन्हें, इन्हें समविभव, समविभव बिंदु, समविभव बिंदु कहते हैं। ठीक है, और यह सिद्धांत शून्य विक्षेप का सिद्धांत कहलाता है। और यह, और यह सिद्धांत, सिद्धांत शून्य विक्षेप का, शून्य विक्षेप का सिद्धांत कहलाता है, सिद्धांत कहलाता, कहलाता है। ठीक है, तो ये आपके पास जीरो पोटेंशियल प्रिंसिपल का प्रिंसिपल मैंने आपको समझाया है, ठीक है ना। और जब जब मौका आएगा मैं इसको सिद्धांत को समझाऊँगा, जब तक समझाऊँगा जब तक आपके समझ में नहीं आता। क्लियर? अभी उतार लिया था ना यार, मैंने बहुत जल्दी कर दी उसको हटाने में यार। लो एक बार फिर लिख देते हैं, फटाफट नोट डाउन कर लो। चलो।
चलो अभी हम डिस्कस करते हैं आगे। तो आप देखना यहाँ पर ये पॉइंट तो क्लियर हो गया, एक बार देख लेते हैं। पहला पॉइंट मैंने ये लिखा है कि परिपथ में आपके पास जो है, यहाँ पर मैंने फर्स्ट पॉइंट लिखा है कि wheatstone bridge बेसिकली आपके पास क्या है, ये शून्य विक्षेप सिद्धांत पर आधारित होता है। तो अगर आपसे पूछता है कि wheatstone bridge का प्रिंसिपल क्या है तो आप क्या बोलोगे, शून्य विक्षेप का सिद्धांत, जीरो पोटेंशियल प्रिंसिपल। चलो अगला पॉइंट देखते हैं आपके। अगला पॉइंट आपसे क्या पूछेगा, अगला पॉइंट आपके साथ डिस्कस करेगा कि ना wheatstone bridge जो है वो क्या ज्ञात करता है। तो आप देखना wheatstone bridge जो है वो अज्ञात प्रतिरोध मापन में इसका प्रयोग किया जाता है। तो हम बोलेंगे इसका उपयोग अज्ञात प्रतिरोध मापन में किया जाता है। फिर आगे एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनता है जिसमें आपसे पूछा जाता है कि भैया जो wheatstone bridge है वो किस प्रकार के resistance को मापने में आपके प्रयोग किया जाता है। तो आप देखना ना, प्रतिरोधों को हम तीन प्रकार से वर्गीकृत कर सकते हैं। पहला होता है लघु प्रतिरोध, दूसरा होता है हमारा मध्यम प्रतिरोध और तीसरा होता है आपके पास उच्च प्रतिरोध। ऐसा नहीं है कि wheatstone की सहायता से आप ये resistance की कैटेगरी नहीं निकाल सकते, लेकिन हम ये देखेंगे कि wheatstone bridge सबसे प्रिसाइज कहां पर आपके काम करता है। तो लो resistance मेजरमेंट में wheatstone bridge मापन में त्रुटि प्रदर्शित करता है। बहुत उच्च प्रतिरोधों में भी आपके wheatstone bridge जो है वो मापन में त्रुटि प्रदर्शित करता है। लेकिन हाँ, मध्यम प्रतिरोधों के मापन में wheatstone bridge ज्यादा प्रिसाइज होता है, ठीक है ना। तो अगर मान लो मेरे को आपके चार ऑप्शन इस तरीके से मिलता है, लो resistance मेजरमेंट में, मध्यम प्रतिरोध मापन में, इसके अलावा आपके पास क्या है उच्च प्रतिरोध मापन में, ठीक है ना, उपरोक्त सभी, तो मैं जाऊंगा किसकी तरफ कि इसका उपयोग, इसका उपयोग हम मध्यम प्रतिरोध मापन में करते हैं। अच्छा, एक ऑप्शन आने का तरीका ये है, एक ऑप्शन आपके आने का तरीका और हो सकता है, जैसे कि मान लो मैं सेकंड ऑप्शन देता हूं आपको कि wheatstone bridge का उपयोग आप जो है क्या मापन में करते हो, ठीक है ना। और आपको चार ऑप्शन मिलता है, लघु एवं मध्यम प्रतिरोध, मध्यम एवं उच्च प्रतिरोध, लघु एवं उच्च प्रतिरोध, आपके पास क्या है उपरोक्त सभी। तो यहाँ पर जो है हम मध्यम और आपके लघु एवं मध्यम प्रतिरोध की तरफ जाएंगे। आप ध्यान रखना एक ही क्वेश्चन है, ऑप्शन चेंज करते सी आंसर जो है वो आपके पास अलग अलग आ गया। क्लियर है? तो हम क्या बोलेंगे कि इसका उपयोग मतलब wheat stone bridge का उपयोग, इसका इसका प्रयोग इसका प्रयोग मध्यम प्रतिरोध मापन में किया जाता है, या इसका उपयोग अज्ञात प्रतिरोध मापन में, है ना, इसका उपयोग अज्ञात प्रतिरोध अज्ञात प्रतिरोध मापन में किया जाता है, किया जाता है। ये पहला पॉइंट हो गया। इसका उपयोग अज्ञात प्रतिरोध मापन में किया जाता है। मैं इसके नीचे अंडरलाइन लगा रहा हूं। अभी आप देखो अज्ञात प्रतिरोध के अंदर हम क्या कह रहे हैं कि भाई आपके एक तो लघु हो गया, एक तो लघु हो गया और एक आपके पास क्या हो गया, मध्यम हो गया, है ना, लघु हो गया और मध्यम हो गया। अच्छा, लघु प्रतिरोध, लघु प्रतिरोध और आपके पास क्या है, मध्यम प्रतिरोध, लघु प्रतिरोध और आपके पास क्या हो गया, मध्यम प्रतिरोध। आप इस बात को समझना, लघु प्रतिरोध जो है मतलब जीरो से एक ओम कैटेगरी की बात कर रहा है ना। लघु प्रतिरोध जो है वो बात कर रहा हूं मैं जीरो से एक ओम कैटेगरी की बात कर रहा हूं। और जब मैं मध्यम प्रतिरोध की बात करता हूं ना, तो मध्यम प्रतिरोध में बात करूंगा आपके पास क्या, एक ओम से आपके हंड्रेड किलो ओम, है ना, एक ओम से हंड्रेड किलो ओम। अच्छा, हंड्रेड किलो ओम से ऊपर चलेंगे ना हम तो हंड्रेड किलो ओम से उच्च प्रतिरोध के अंदर आ जाएंगे, है ना, उच्च प्रतिरोध कैटेगरी में आ जाएंगे। तो ये आपके पास क्या है, दो हो गई। और इसमें भी जो है हम किधर जाएंगे, अज्ञात प्रतिरोध बेसिकली कौन सा, मध्यम प्रतिरोध। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इस जगह पे देखना, ये इस जगह पर जो है ये लिख रहा हूं मैं, मापन में त्रुटि प्रदर्शित करता है। लो resistance के अंदर हम क्या बोलेंगे, मापन में त्रुटि प्रदर्शित करता है। आप बताओ यार, अगर ये लो resistance मेजरमेंट मेजरमेंट में इतना ही प्रिसाइज होता तो फिर कैल्विन bridge को पढ़ने की पढ़ाने की जरूरत ही नहीं थी, है ना। हमने डबल bridge क्यों इस्तेमाल किया? हमने डबल bridge इसलिए इस्तेमाल किया क्योंकि आपके wheat stone bridge सही से काम नहीं कर रहा था, लो resistance में आपके जो परसेंटेज एरर है वो ज्यादा आ रहे थे, इसलिए हमने एक आपके bridge आर्म की जगह पर हमने दो bridge आर्म की का इस्तेमाल करते हुए लो resistance मेजरमेंट करवाए थे, ठीक ना। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, मापन में त्रुटि प्रदर्शित करता है, मापन में त्रुटि त्रुटि दर्शाता है, दर्शाता है लो resistance, ठीक है ना। और यहां पर आपके पास क्या है, ठीक है, यहां पर मध्यम प्रतिरोध में क्या है, प्रिसाइज है, है ना। मध्यम प्रतिरोध में क्या है आपके पास, प्रिसाइज। प्रिसाइज का मतलब हम कह सकते हैं इस रेंज में ये उत्तम है ना, आपके इस रेंज में यह आपके उत्तम परिणाम देता है, यूं कह सकते हैं अपन प्रिसाइज का मतलब। तो इस रेंज में, इस रेंज रेंज में यह कम त्रुटि प्रदर्शित करता है, कम त्रुटि प्रदर्शित प्रदर्शित करता करता है, ठीक है। तो एक बात तो क्लियर हो गई कि भैया ये क्या काम करता है, बोले ये अज्ञात प्रतिरोध मापन का काम करेगा। अज्ञात प्रतिरोध किस प्रकार के अज्ञात प्रतिरोधों का मापन करेगा, बोले मध्यम प्रतिरोध मापन में इस्तेमाल किया जाएगा। दोनों ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मैंने आपके साथ डिस्कस कर दिए। चार ऑप्शन जब आपको मिलेंगे तो आप देख लेना किस प्रकार का ऑप्शन आपके पास आता है। चलो इसके बाद देखो आपको पता होना चाहिए कि wheatstone bridge को जब हम आपके ऑपरेट करेंगे, जैसे कि मान लो हमने इसको स्टार्ट किया, ठीक है, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, वेरिएबल आर्म एस को एडजस्ट करते हुए गैल्वेनोमापी का पाठ्यांक जो है वो शून्य प्राप्त करेंगे, ठीक है ना। अभी देखो गैल्वेनोमापी का विक्षेप शून्य प्राप्त होने पर आपके क्या होगा कि दोनों विकर्णीय भुजाओं के प्रतिरोधों का गुणनफल बराबर होगा। अब देखो इसके कंप्लीट डेरिवेशन की तरफ नहीं जाएंगे, अगर हम केवल प्रतियोगिता परीक्षाओं को फोकस करें ना तो हमें ये देखना पड़ेगा कि वहां क्या-क्या आ रहा है और उसी हिसाब से हमारे कंटेंट को डिजाइन करना पड़ेगा। इसके बाद आपसे क्या पूछेगा, सिंपल पूछेगा, wheatstone bridge की संतुलित अवस्था में समीकरण बताइए, है ना, wheatstone bridge की संतुलित अवस्था में समीकरण बताइए, और आपने समीकरण पे टिक लगाना है। क्लियर। तो अभी जो है मैं अगला पॉइंट आपको क्या दे रहा हूं, अगला पॉइंट मैं आपको यही दे रहा हूं। इसमें मैं आपसे कह रहा हूं कि सेतु की संतुलित अवस्था में जब bridge संतुलित होगा, है ना, तो सेतु की सेतु की संतुलित संतुलित अवस्था में अवस्था में गैल्वेनोमापी का विक्षेप शून्य प्राप्त होता है, है ना। सेतु की संतुलित अवस्था में आपके गैल्वेनोमापी गैल्वेनोमापी का विक्षेप गैल्वेनोमापी का विक्षेप शून्य प्राप्त होता है, शून्य प्राप्त होता है, है ना। तो सेतु की संतुलित अवस्था में गैल्वेनोमापी का विक्षेप शून्य प्राप्त होता है। गैल्वेनोमापी आपके पास क्या जीरो डिफ्लेक्शन देता है। तो अभी आप बताओ, अगर गैल्वेनोमापी जीरो डिफ्लेक्शन दे रहा है, है ना, आप कह रहे हो कि गैल्वेनोमापी जो है वो जीरो डिफ्लेक्शन दे रहा है, इसका मतलब ये मैंने ए व बी सही लिखा है। अब देखो यहाँ पे मैंने नाम दिया इसको, इसको बोला है मैंने ए और इसको बोला है बी। अगर ये जीरो दे रहा है तो उस अवस्था में ए और बी को हम समविभव बिंदु बोलेंगे, बोले हाँ, ए व बी आपके उस अवस्था में समविभव बिंदु होंगे। तो चलो यहाँ पे हम वही पॉइंट लिखते हैं कि अगर ऐसा है, है ना, शून्य विक्षेप दे रहा है, और अगर ये शून्य विक्षेप दे रहा है तो हम क्या बोल सकते हैं, हम ये कह सकते हैं कि परिपथ में परिपथ में आपके पास ए व बी शून्य विभव बिंदु होंगे, शून्य विभव बिंदु, शून्य विभव बिंदु होंगे। ये आपके पास क्या है, शून्य विभव बिंदु होंगे। अच्छा, आपको पता होना चाहिए कि इस अवस्था में विकर्णीय भुजाओं का गुणनफल परस्पर बराबर होता है, है ना। हम क्या कह सकते हैं, इस अवस्था में विकर्णीय आपके क्या है, भुजाओं का, विकर्णीय आपके पास भुजाओं के प्रतिरोधों का गुणनफल परस्पर बराबर होता है। तो यहां से हम अगला पॉइंट, चलो तो यहां से आपके पास अगला पॉइंट क्या है, इस अवस्था में, इस अवस्था, इस अवस्था में, ठीक है, विकर्णीय, विकर्णीय प्रतिरोधों, विकर्णीय भुजाओं के प्रतिरोधों, विकर्णीय भुजाओं, भुजाओं के प्रतिरोधों, प्रतिरोधों का, प्रतिरोधों का गुणनफल, गुणनफल परस्पर बराबर होता है, परस्पर बराबर, बराबर होता है। ये आपके पास क्या है, एक पॉइंट आ गया, परस्पर बराबर होता है। तो मैं एक बार bridge दोबारा बना रहा हूं, एक रफली bridge बना रहा हूं मैं आपके लिए। यहाँ पे ये मैंने bridge बनाया इस जगह पे, ये रहा वो bridge, ठीक है। और यहाँ पर ये आपके पास P है, यहाँ पर Q है, और यहाँ पर आपके पास R है, और यहाँ पर आपके पास S है। S जो है वो वेरिएबल है, और चूंकि ये आपके पास A और B इक्विपोटेंशियल पॉइंट है, इसका मतलब बीच में तामझाम लगा हुआ है, मतलब एक आपके पास जो कुंजी लगा रखी है आपने, इसके अलावा आपने जो गैल्वेनोमापी लगा रखा है, वो सब जो है वो क्या हो गया, आपके ओपन हो गया। और मैंने कहा कि डायगोनल आर्म आप गुणा करो और उसको बराबर कर लो। तो आप बताओ, इसको इससे गुणा करूंगा तो आपके पास क्या जाएगा, Q इंटू आर, ठीक है। अभी इसको इससे गुणा करूंगा तो क्या हो जाएगा, बोले P इंटू एस। और आप क्या कह रहे हो कि विकर्णीय प्रतिरोधों का गुणनफल परस्पर बराबर होता है। तो विकर्णीय प्रतिरोधों का गुणनफल अगर बराबर होता है तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं। अच्छा, मुझे चाहिए क्या, बोले आपको अज्ञात प्रतिरोध चाहिए। ये जो है ना, ये मेरे पास है वो अज्ञात प्रतिरोध जिसकी कैलकुलेशन, जिसकी गणना मेरे को करनी है। तो यहां से अगर मैं आर का मान निकालूंगा, आर क्या हो जाएगा, P बटा Q, ठीक है ना, P बटा Q इंटू आपके पास क्या हो जाएगा, S हो जाएगा, P बटा Q इंटू एस हो जाएगा। और इसको मैंने एक बॉक्स में बंद कर दिया, ठीक है। ये मेरे पास फॉर्मूला आया है wheatstone सेतु की संतुलित अवस्था में समीकरण, है ना। इसको हम क्या कहते हैं, wheatstone सेतु की संतुलित अवस्था में समीकरण कहते हैं। तो हम क्या बोलेंगे कि इसे, इसे wheatstone सेतु, इसे wheatstone सेतु की संतुलित अवस्था में, संतुलित अवस्था में, अवस्था में समीकरण कहते हैं, समीकरण, समीकरण कहते, समीकरण कहते हैं। तो अगर आपसे पूछता है कि बताइए संतुलित अवस्था में समीकरण, है ना, तो आप बोलोगे ये संतुलित अवस्था में समीकरण। तो चलो संतुलित अवस्था में जो समीकरण आपको मिली है उससे थोड़ा सा आपका और परिचय करवाया जाता है, है ना। मैंने आपके संतुलित अवस्था में जो समीकरण लिखी है मैं उससे थोड़ा सा आपका परिचय और करवा देता हूँ। ये आपके पास क्या है, R बराबर P बटा Q इंटू एस है, ठीक है ना। अच्छा मुझे बताओ क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं, आपके इस x को उठाकर इसके नीचे ला रहा हूं, है ना, इस s को उठा के नीचे ला रहा हूं, तो ये आपके पास क्या हो गया, R बटा S, ठीक है ना, बराबर आपके पास क्या हुआ, P बटा Q, ठीक है, R बटा S बराबर आपके पास क्या है, P बटा Q। तो मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूं कि अगर आपके wheat stone bridge में आप जो bridge है वो संतुलित अवस्था में है तो संतुलित अवस्था में गैल्वेनोमापी में प्रवाहित धारा का मान शून्य होगा। इसका मतलब गैल्वेनोमापी वाली जो ब्रांच है वो ओपन सर्किट की भांति बिहेव करेगी और रेशो आर्म का जो आपके रेशो है वही आपके पास क्या है, इस नीचे वाली आर्म के रेशो के बराबर होगा। अब देखिए यहां से अगर मैं बात करता हूं तो P से Q का अनुपात, ये आपके P से Q का अनुपात R से S के अनुपात के बराबर आ रहा है। बोले हाँ सर आ रहा है। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि इससे इसका रेशो है ना, इससे इसका रेशो आपके इससे इसके रेशो के बराबर होगा, है ना, इससे इसका रेशो इससे इसके रेशो के बराबर होगा। आप इधर देखो ना, मैं अगर ऐसा लिखता कि P, P अनुपात Q है ना समानुपाती होगा आपके R अनुपात आपके S के, ऐसा लिख देता मैं, है ना। तो उस कंडीशन में क्या करते हैं, आंतरिक पदों का गुणनफल बराबर बाह्य पदों का गुणनफल। तो आप देखो this into this is equal to this into this, ऐसे पढ़ते हो ना आप मैथमेटिक्स में, तो जरा करके देखते हैं। तो आप देखो इसको इससे गुणा करेंगे तो कितना जाएगा, P इंटू आपके S is equal to this into this, ये आपके पास Q इंटू आपके पास क्या हो जाएगा R, है ना, Q इंटू R, क्लियर। तो Q इंटू आपके पास क्या है, P इंटू S और ये आपके Q इंटू R। इसको थोड़ा सा नीचे लिख, लिखते हैं और आपको दिखाते हैं। आप इधर देखो, यहां पर देखो आप क्या लिखा हुआ है, ये ये लिखा हुआ आपके पास P इंटू एस, ये रहा आपके P इंटू एस, ये रहा आपके पास Q इंटू आर, ये रहा आपके पास Q इंटू आर। तो जैसे इसको सॉल्व करोगे भाई साहब ये वाली चीज आपके आके टपकेगी, है ना, ये वाली चीज आके टपकेगी। तो इसका मतलब इससे इसका रेशो इससे इसके रेशो के बराबर होता है। अब देखो यहां से आता है डाउट। अभी जब आप एग्जाम के अंदर बैठते हो ना तो आपको एग्जाम के अंदर छोड़ो, आप तैयारी भी कर रहे हो ना, तो कुछ किताबों में लिखा होता है गुरुजी हमारे पास आपके P बटा Q बराबर S बटा R समीकरण।
है ना। P बटा Q बराबर S बटा R समीकरण है, है ना। या फिर आपके R बटा S जो है वो Q बटा P के बराबर है, ठीक ना। इस तरीके से समीकरण आपके साथ मिसबिहेव करती है और कई बार क्वेश्चन जो है वो गड़बड़ भी हो जाता है आपका, इवन न्यूमेरिकल गलत हो जाता है। तो आप ध्यान रखना, आप याद करो कि कॉलेज में जिस भी सेमेस्टर में wheatstone सेतु का सवाल आया था उसमें हमेशा आपके पास क्या न्यूमेरिकल में चित्र जरूर आया था, ठीक है। यस और नो कमेंट बॉक्स में लिख के बताओ कि भाई जब भी इसका न्यूमेरिकल आपने देखा, जिस भी सेमेस्टर में इसका न्यूमेरिकल आया वहां पर आपका डायग्राम साथ में आया कि नहीं आया। मैं वेट कर रहा हूं आपके इंतजार का, है ना। आप बताओ जरा, आया कि नहीं आया? आप बोलोगे यस सर आया, है ना, बिना डायग्राम के नहीं आता। आप देखना किस तरीके से होता था। ये आपके पास जैसे कि सपोज मान लो इस पेज पर, इस पेज पर आपके एक यूनिट है, यूनिट नंबर सेकंड, और यूनिट नंबर सेकंड में wheatstone bridge है और आपका wheatstone bridge का एक क्वेश्चन आ गया, है ना। तो यहाँ पर होता था क्वेश्चन, ये आपके क्वेश्चन की लैंग्वेज, यहाँ पर ये भारी भरकम सा डायग्राम और इधर की तरफ केवल एक क्वेश्चन आता था, बस इतना सा आता था, है ना। तो ये इतना सारा जो आपके स्पेस है वो केवल और केवल ये डायग्राम खा के जाता था, ठीक है। लेकिन अभी पता है क्या हुआ, हमारे प्रतियोगिता परीक्षाओं के होशियार लेखकों ने इस जगह से इस क्वेश्चन को तो कॉपी पेस्ट कर लिया, लेकिन इस डायग्राम बेचारे गरीब को यहीं छोड़ दिया, ठीक है। अब जिसकी इच्छा कर गई P बटा Q और R बटा S से सोल्व करने की, उसने वैसे सोल्व कर दिया, अगर आपको आंकड़े P Q R S दे रखे हैं तो, ठीक ना। और जिसकी इच्छा कर गई कि नहीं साहब, अभी जैसे कि निम्मी के असाइनमेंट के अंदर इनकी लोकेशन चेंज है, आगे क्या जवाब, हाँ, तो आपके पास क्या है, निम्मी के असाइनमेंट में इसके डेरिवेशन में इनकी लोकेशन चेंज है, जो मैंने मानी है उससे जस्ट अपोजिट है, तो उस कंडीशन में क्या हुआ, उसका फॉर्मूला बेचारे का अलग निकल कर आ गया। आपको सोचो ना यार, लो चलो मैं डेरिवेशन दोबारा करके दिखाता हूँ, वो बुक का जो डेरिवेशन है ना वो वाला मैं आपको एक बार आपके साथ डिस्कस करता हूँ, है ना। तो आप खुद समझ जाओगे कि यार मैं बोलना क्या चाह रहा हूँ और आप उस चीज को समझ भी पा रहे हो या नहीं समझ पा रहे हो। जैसे कि मान लो मैंने क्या किया, ये वापस एक wheatstone bridge आपके लिए डिजाइन किया। ये मेरे पास एक wheatstone bridge है, देखना फर्क, ठीक है। ये आपके पास P है, ये Q है, ये वही कुंजी K1 है, है ना, कुंजी K1 है जो गैल्वेनोमापी की सुरक्षा के लिए मैंने लगाया है, ठीक है। और यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूं, S कर रहा हूं, और यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूं, R कर रहा हूं, क्लियर। और ये मैंने इसको क्या है, एक K2 जोड़ी, और K2 जोड़ने के बाद ये एक सोर्स से जोड़कर मैंने इसको लगा दिया।
है ना। ये आपके पास बिंदु स्मॉल ए है, ये स्मॉल बी है, ये सी है और ये डी है। मान के चलते हैं कि ए और बी जो है, ए बी आपके पास क्या है, समविभव हो गए, है ना, समविभव हो गए। परिपथ की किसी अवस्था में ए व बी जो है समविभव हो गए, तो इसका मतलब क्या होगा कि विकर्णीय जो आपके भुजाएं हैं उनके प्रतिरोधों का गुणनफल परस्पर बराबर होगा, है ना, मतलब इसका और इसका गुणा इसके और इसके गुणा के बराबर होगा, या फिर इससे इसका रेशो, इससे इसका रेशो, इससे इसके रेशो के बराबर होगा। तो अभी मैं डायरेक्ट लिख रहा हूं कि P और Q का अनुपात जो है वो S और R के अनुपात के बराबर होगा, है ना, ये आपके पास ऐसा होगा, है ना, इस सर्किट के अनुसार ऐसा होगा। अच्छा, यहां पर अगर हम बात करें R के, R की वैल्यू निकालनी है मेरे को, तो R का मान निकालने के लिए क्या हो जाएगा, Q बटा P इंटू S हो जाएगा, है ना। तो मैं ऐसे करूंगा, यूं ऐसे ये Q बटा P और इस S को क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर दूंगा तो आपके पास ये फॉर्मूला हो जाएगा। बोलो ये होगा कि नहीं होगा? अभी थोड़ी देर पहले देखो, इससे पिछली क्लास, ये इससे पिछले पेज में मैंने ये फॉर्मूला लिखा है, ठीक है, यहाँ पर ये फॉर्मूला लिखा रहा हूं मैं आपको, ये लिखा रहा है, इधर देख लो आप, R बराबर P बटा Q इंटू एस, है ना। और जरा सी सर्किट लोकेशन चेंज करते से ही फॉर्मूला देख लो, ये आ गया, ठीक है। अगर आप किसी राइटर को देखते हो, निमी के असाइनमेंट में ये डेरिवेशन दे रखा है, इसके अलावा किसी और बुक में आप देखोगे तो वो डेरिवेशन दे रखा है, है ना। अब यहाँ देखो गलत है क्या, चीजें गलत है क्या, या बच्चे के साथ जो गड़बड़ हो रहा है वो क्या गड़बड़ हो रहा है, पता है क्या गड़बड़ हो रहा है कि जो क्वेश्चन बनाने वाले हैं वो क्वेश्चन बनाने वाले इस चीज को तो समझ ही नहीं रहे कि यार ये देना बहुत जरूरी है, है ना। बिना इसके बच्चा जो है केवल आपके क्वेश्चन को पढ़ के थोड़ी बता देगा। आप खुद सोचो यार, मैं कह रहा हूं कि यार एक ये यहाँ पे जो पैनल लगा रखे हैं ना, ये, ये आपके ये चारों पैनल जो है वो वन टू थ्री फोर, आप मुझे बता सकते हो इसमें से कौन सा पी और कौन सा क्यू है? अब आप बोलो गुरुजी पी क्यू आर एस, मेरा ठेका ले रखा है क्या, ऐसे नहीं कर सकते क्या पी क्यू आर एस? आप फिर बोलोगे हाँ यार बात तो सही है, है ना? मतलब अगर आपके रूम में मैं चार बल्ब लगा दूं तो चार बल्ब को आप कैसे बताओगे कि कौन सा वाला बल्ब का नाम पी है, कौन से वाले बल्ब का नाम क्यू है, कौन से वाले का आर है और कौन से वाले का एस है? बोले गुरुजी नहीं बता सकते, है ना। तो फिर क्या करना पड़ेगा? बोले नाम नंबर के चक्कर में मत पड़ो, सर्किट का देखो और जो भी अक्रॉस एलिमेंट है, है ना, उनको मल्टीप्लाई करो और जो भी अननोन होगा वो बहुत आसानी से निकल कर आ जाएगा। बात समझ में आ रही है, है ना? तो I hope आपको चीज समझ में आ गई होगी। अभी इन क्वेश्चन में जो गलतियां होगी वो होगी, उसको ना तो मैं रोक सकता ना आप रोक सकते, है ना। आप ये कर सकते हैं अपन कि हाँ यार ये वाला क्वेश्चन जो था ना इसका उत्तर ये आएगा।
यार ये वाला क्वेश्चन जो है ना इस किताब का, इसका उत्तर ये आएगा। तो करते रहो बैठ के ऐसे, है ना। तो आपके पास क्या है, इस तरीके से आप ध्यान रख लेना। ये मैंने दोनों लिख दिया, मैं इसके लिए जिम्मेदार नहीं हूं, जिसने निम्मी से न्यूमेरिकल उठाया है वो निम्मी का फॉर्मूला लगाकर ही उस प्रश्न को हल करेगा, क्योंकि उसके दिमाग में उस डेरिवेशन का डायग्राम होगा। जिसने आपके पास क्या है, किस किस निम्मी के अलावा कोई बुक का डेरिवेशन उठाया है वो आपके सर्किट को चेंज करेगा। और ये तो इससे बढ़िया ये था कि बेचारे बच्चे को सीधा सर्किट दो आप, और सर्किट में पी क्यू आर एस में से जो भी आपको एब्सेंट करना है वो एब्सेंट कर दो, ठीक है। बच्चा बहुत आसानी से कैलकुलेट करके जवाब देगा और जवाब भी सबके यूनिफॉर्म आएंगे, एक जैसे आएंगे, है ना, किसी प्रकार का कोई विवाद नहीं होगा, है ना। तो विवाद जो बन रहा है प्रतियोगिता परीक्षाओं की किताबों में, वो विवाद, अच्छा ये ये विवाद भी प्रतियोगिता परीक्षाओं की गाइडों में ही है बस केवल, है ना। आप टेक्स्ट बुक में चले जाओ, टेक्स्ट बुक में कहीं आपको ये इस तरीके का नहीं मिलेगा, क्योंकि निम्मी वाले ने भी अपने डायग्राम दिए हैं, है ना। इसके अलावा और किसी को हो, अगर अच्छा राइटर है, वो समझ रहा है कि नहीं यार सर्किट की अनिवार्यता क्या है, तो सर्किट देगा आपको। लेकिन गाइड वाला क्या कर रहा है, क्वेश्चन वहां से उठा तो रहा है, लेकिन उस डायग्राम की इंपॉर्टेंस ही नहीं समझ रहा, क्या उस डायग्राम को भी लेकर आओ यहाँ पे, जरूरी है वो, है ना। उसको केवल क्वेश्चन जो है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट दिख रहा है, तो वो केवल क्वेश्चन उठा के लेकर आ रहा है, है ना। बात को समझ गए इस बात को? तो अभी ये बात आपको समझ में आ गई होगी। और यहाँ मैं आपके परिचय करवा रहा था, तो wheat stone bridge की संतुलित अवस्था की समीकरण तो मिल गई। यहाँ देखो P बटा Q, P बटा Q क्या बताया था मैंने आपको, आनुपातिक भुजा, आनुपातिक, आनुपातिक भुजा बताई थी आपको, ये आपकी आनुपातिक भुजा हो गई, ठीक है ना। P R जो है वो R क्या है आपके पास, अज्ञात प्रतिरोध, ये आपके पास क्या है, अज्ञात प्रतिरोध है, ये आपके अज्ञात प्रतिरोध हो गया, ठीक है। इसके अलावा S क्या है, बोले मानक ज्ञात प्रतिरोध, ये आपके पास क्या है, मानक S जो है वो क्या है, मानक ज्ञात परिवर्तनीय, परिवर्तनीय, परिवर्तनीय प्रतिरोध है, ठीक है ना। ये आपके पास क्या है, प्रतिरोध, प्रतिरोध है, ठीक है। तो ये आपका थ्योरी है, यहां तक क्वेश्चन बनते हैं, सारे क्वेश्चन मैं आपके साथ डिस्कस कर चुका हूं। wheat stone bridge, सबसे पहला क्वेश्चन, wheat stone bridge किस सिद्धांत पर आधारित होता है? तो आप बोलोगे wheat stone bridge शून्य विक्षेप सिद्धांत पर आधारित होता है। इसके अलावा हम बात करें wheat stone bridge में आपके पास जो है परिवर्तनीय भुजा क्या होती है, बोले जो एस है, कैपिटल एस जो है वो परिवर्तनीय भुजा होती है। wheat stone bridge क्या नापता है, बोले अज्ञात प्रतिरोध मापता है। कौन सा प्रतिरोध मापता है, बोले मध्यम प्रतिरोध मापता है। bridge के संतुलित अवस्था में, बोले bridge की संतुलित अवस्था में आपके जो है विकर्णीय प्रतिरोधों का गुणनफल परस्पर बराबर होता है। संतुलित अवस्था की समीकरण क्या होती है? बोले P से Q का रेशो R से S के रेशो के बराबर होता है। अगर इसकी लोकेशन को आप चेंज करोगे तो P से Q का रेशो अकॉर्डिंग टू डायग्राम आपके पास उस रेशो से आ जाएगा, है ना। तो ये आपके पास संतुलित अवस्था में समीकरण हो गई। अच्छा, संतुलित अवस्था में गैल्वेनोमापी का विक्षेप क्या प्राप्त होता है? बोले संतुलित अवस्था में गैल्वेनोमापी का विक्षेप शून्य प्राप्त होता है, है ना। संतुलित अवस्था में गैल्वेनोमापी का विक्षेप शून्य प्राप्त होता है। लघु प्रतिरोध मापन के लिए कौन सा रेशो सेट करते हैं? बोले लघु प्रतिरोध मापन के लिए हम आपके इनवर्स रेशो सेट करते हैं, ठीक है ना। इनवर्स रेशो में पॉइंट वन वाला इनवर्स रेशो का क्वेश्चन आपको मिल जाएगा बहुत आसानी से पढ़ने को। क्लियर? ये आपके पास क्वेश्चन थे। इसके बाद अगला जो आता है वो न्यूमेरिकल। चलो एक छोटा सा न्यूमेरिकल लगा लेते हैं, ठीक है। आप बोलो तो बोलो न्यूमेरिकल कर लें, न्यूमेरिकल लगा लें। ये ऑनलाइन जो बच्चे पढ़ रहे हैं, क्लास देख रहे हैं, ऐप वाले बच्चे, अगर चीजें क्लियर हो गई हैं तो आगे बढ़े। हाँ, निम्मी मॉड्यूल में ऐसे दो क्वेश्चन हैं, दोनों में अननोन resistance का नेम एस दिया है। यस, वेरी गुड। चलो अभी देखो आगे बात करते हैं। यार जितने बच्चे तुम बैठे हो ना उतने क्लास को तुमने लाइक नहीं किया है और उतना शेयर भी नहीं किया है। क्लास को शेयर करो, लाइक करो, ये बहुत जरूरी है। आज वैसे भी अपन लोग यार आधा घंटा लेट थे, है ना। तो अभी देखो पहला क्वेश्चन कर देते हैं। यहाँ पर पहला क्वेश्चन लगाते हैं। देखो first question, question number first, ठीक है। मैं क्या करने वाला हूँ, आपको सर्किट के साथ ही दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये सर्किट के साथ मैंने आपको दिया, यहाँ पर ये वैल्यू आपको दे दी मैंने इस जगह। आप देखना उससे पिछले डायग्राम के अंदर जीरो डिफ्लेक्शन नहीं था, डिफ्लेक्शन इधर या इधर था। यहाँ मैंने आपके पास क्या जीरो डिफ्लेक्शन दिया हुआ है। चलो अभी जो है यहाँ पर ये कुंजी को भी क्लोज कर देते हैं। This is के वन। ये जो है ये आपके पास टू पॉइंट आपके थ्री फोर, ठीक है। और यहाँ पर हम बात करते हैं ट्वेंटी थ्री पॉइंट आपके पास फोर ओम, ओम, और ये आपके पास क्या है ओम।
क्लियर। और यहाँ पर मान रख देते हैं कि ये वाला जो है ये आर resistance है जिसको कि आपको ज्ञात करना है, और ये एस है, और एस जो है वो 55 ओम पर जाकर ये गैल्वेनोमापी शून्य विक्षेप दिखा रहा है। ये आपके पास है फिगर ए, ये आपके पास क्या है, फिगर ए है, और इस फिगर ए को देखकर आपको आर कैलकुलेट ज्ञात करना है ना। आपके आर का मान ज्ञात कीजिए, आर का मान ज्ञात करो, ज्ञात करो, निकालो जरा आर का मान फटाफट। अगर ये आर्टिकल समझ में आ गया है तो आर का मान निकाल के दे दो। ये जो आपके यूट्यूब वाले बच्चे हैं ये भी निकाल के दो, इसके अलावा आपका ये जो ऐप पर बच्चा पढ़ रहा है वो भी निकाल के दो। अब देखना इस प्रश्न का जो आपके सॉल्यूशन है वो मैं करवाऊं या कोई और टीचर करवाए, कोई भी करवाए, है ना, आप सब जो है वो इस क्वेश्चन को एक तरीके से सही लगाओगे, इसमें गलतियां नहीं होगी। दुख इस बात का होता है यार कि टीचर बेचारा सवाल कर रहा है और उसका उत्तर ऑप्शन आता है अलग, और आंसर की में उसका उत्तर आता है अलग, है ना। अब वो बेचारा टीचर भगा भगा फिरता है, एक्सप्लेनेशन देता फिरता है कि यार ऐसा हो गया ऐसा हो गया, जबकि गलती किस चीज की आ रही है, वो सर्किट की आ रही है ना। अब ऐसे थोड़ी याद रहता है यार कि इसका सर्किट वो था, सर्किट अब मैं क्यों याद करूंगा सर्किट आपका, यार आपका सर्किट आप याद रखो, आपको प्रश्न पूछना है सर्किट बना दो। आंसर नहीं आया अभी तक एक भी किसी का, ना तो विजय का आया है ना आपके पास मीणा आपका आया है, महेश या आपके बार के एस्पिरेंट्स, पूजा डांगी। मेरे समझ में नहीं आता न्यूमेरिकल आते से आप शांत क्यों हो जाते हो। चलो तो ये आपके पास क्लियर हो गया। अच्छा देखो इस क्वेश्चन को करने के लिए एक तरीका तो वो है जो मैं करके बताता हूं आपको। देखो है ना, हम क्या रखेंगे, P बटा Q, हम जानते हैं कि P बटा Q बराबर ठीक है ना R बटा R बटा S, ये हम जानते हैं। P का मान रख दो तो P का मान कितना आ रहा है टू पॉइंट आपके पास थ्री फोर, Q का मान रख दो ये आ रहा है आपके पास तेईस पॉइंट आपके पास कितना चार बराबर R का मान आपको निकालना है और S का मान रख दो यहाँ पर आपके ये पचपन, S का मान रख दिया मैंने, ठीक है। अब देखो यहाँ से दशमलव से दशमलव आउट कर लेते हैं अपन, तो एक जीरो बढ़ा दिया और ये मैंने आपके दशमलव से दशमलव आउट कर दिया। अभी इस वैल्यू से ये वैल्यू आपके दस बार गई है ना, इस वैल्यू से ये वैल्यू जो है वो दस बार आपके जा चुकी है, ठीक है ना। और यहाँ से मेरे को आर का मान चाहिए तो आप आर का मान निकाल लो, इसको उठा के इधर भेज दो, तो ये आपके पास क्या हो जाएगा पचपन बटा दस बराबर पांच पॉइंट आपके पास पांच ओम ये resistance.
बात समझ में आई, है ना? लेकिन आप देखना, ये सवाल आपने कर लिया, बहुत अच्छा, आप अपनी पीठ थपथपा सकते हो क्योंकि आपने सवाल कर लिया है। हाँ, क्या आया, क्या डांगी, हाँ हाँ नहीं, जवाब दो। अभी आपके पास क्या जवाब आ चुका है, है ना, 5.5 मैंने निकाल लिया। अब आप समझना इस बात को, इस क्वेश्चन को आपने कर तो लिया, लेकिन आप खुद सोचो यार, इसको करने के लिए आपने किया क्या है। पहले बुलाया फॉर्मूला, फिर रखे फॉर्मूला में मान, फिर लगाया हिसाब किताब और फिर आपके आंसर, और फिर इस आंसर को जाके वहाँ पर आप चार ऑप्शन में चेक करो, राइट, यही करने वाले हो ना। अभी आप बताओ, जब मैं आर्टिकल पढ़ा रहा था तब आपकी बात समझ में नहीं आई। मैंने कहा कि भैया अगर bridge संतुलित है तो इससे इसका रेशियो जो होगा वही इससे इसका रेशियो होगा, है ना। तो अगर मान लो मैं इससे इसका रेशियो निकालता हूँ, सपोज मान लो मैं ये रेशियो निकालता हूँ, चलो मैं रेशियो निकालता हूँ, यहाँ से ये मामला कट गया, है ना, ये मामला कट गया और ये आया एक से आपके पास किसका, दस का, एक से आपके पास क्या दस का, है ना। तो यहाँ पर आपके एक से दस का रेशियो है। अब आप बताओ अगर आपके पास क्या दस का मतलब ये है, है ना, तो एक का मतलब ये होगा कि नहीं होगा? बोले यस सर होगा, है ना। तो आंसर आपके पास 5.5 ओम होगा, है ना। बोले यस सर आंसर 5.5 होगा। मतलब यहाँ आने की जरूरत नहीं है, वो तो खैर आपको याद होना ही चाहिए कि इक्वेशन क्या होता है, फॉर्मूला क्या होता है, है ना, ये सब तो खैर पता होना चाहिए। पूरी की पूरी जो थ्योरी है वो तो पता होनी चाहिए, लेकिन थ्योरी पढ़ने के बाद थ्योरी का कंक्लूजन आपके दिमाग में सेट हो रहा है या नहीं हो रहा है, ये बहुत जरूरी है। आप उससे क्या समझ रहे हो। अभी उस क्वेश्चन पर जब आप अटेंड करते हो तो अटेंड करने का तरीका क्या होता है, बहुत जरूरी है। क्या वो तरीका ये है, है ना, क्या वो तरीका ये है? अगर ये तरीका है तो इसके अंदर पता है क्या है, आप केवल हाथ और फॉर्मूला लेकर आते हो, दिमाग वहीं रखकर आ जाते हो, है ना। तो आपने क्या करना है, क्वेश्चन को दिमाग से करना है। चलो एक क्वेश्चन और करते हैं अपन लोग आपके लिए, ठीक है। अभी जो है वे तरीका नहीं लगाना है जिस तरीके से आप करते हो ना, फॉर्मूला लिखा और फॉर्मूला लिखने के बाद उसमें मान रखा और मान रखकर फिर उसको सॉल्व किया और फिर आंसर निकाला और फिर उस आंसर निकाल को दूर पड़े हुए चार ऑप्शन के साथ आपने मैच किया। ऐसा काम नहीं करना है आपको, है ना। आपने काम किस तरीके का करना है, देखिए क्वेश्चन नंबर दो दे रहा हूं मैं आपको, ये क्वेश्चन नंबर दो है और यहां मैं आपसे कह रहा हूं कि wheatstone, wheatstone सेतु, wheatstone सेतु में अज्ञात प्रतिरोध की गणना करें, है ना। अज्ञात प्रतिरोध, अज्ञात प्रतिरोध की गणना गणना करें, ऐसे आता था कॉलेज टाइम पे क्वेश्चन। तो wheatstone bridge में अज्ञात प्रतिरोध की गणना करें और फिर इधर की तरफ सर्किट बना के देता था वो, ऐसे बड़ा भारी भरकम सा सर्किट देता था, आधे पेज का। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, ये मेरे पास एक resistance, ये मेरे पास दूसरा resistance, ये तीसरा और ये आपके पास चौथा। यहाँ पर मैंने एक कुंजी लगाई, इस कुंजी का नाम आपके के वन है और यहाँ पर मैं गैल्वेनोमापी लगाऊंगा और अकॉर्डिंग टू सर्किट लैंग्वेज ये आपके पास क्या है, जीरो डिफ्लेक्शन शो कर रहा है। इस बिंदु को मैं ए बोलता हूँ, इसको बी बोलता हूँ, इसको सी बोलता हूँ और इसको डी बोलता हूँ। ठीक है, आगे देखना, ये हो गया। इसके बाद देखो हम बात करते हैं, यहाँ से एक आपके पास क्या है, ये मैंने एक कुंजी यहाँ लगा दी और यहाँ पर आपके पास क्या है, इस जगह पर इसको मैंने क्लोज कर दिया। ये मेरे पास एक स्रोत है, इसकी रैंडम वैल्यू आपको दी जा सकती है ना, लेकिन मुझे अभी इससे कोई मतलब है नहीं। यहाँ पर अननोन resistance इसकी सहायता से निकाल रहा हूँ, इसलिए इससे कोई लेना देना नहीं है मेरा। ये आपके पास क्या है, के टू है। ठीक है, ये मैंने आपके पास के टू को क्लोज किया, अब मैं रेस्पेक्टिवली के वन को क्लोज कर रहा हूँ, ये आपके पास हो गया। अच्छा, यहाँ पर हम बात करते हैं, इधर इधर की तरफ वैल्यू हम निकालते हैं। ये जो मान दे रखा है, ये दे रखा है आपके पास, सपोज मान लो वन टू वन जीरो जीरो, ये वैल्यू आपके पास है और यहाँ पर ये मान जो दे रखा है वन टू वन ओम दे रखा है। क्लियर। यहाँ इस जगह पर आपको वैल्यू जो दे रखी है, यहाँ पर ये resistance जो है वो वेरिएबल resistance है और हम मान के चलते हैं कि ये आपके 1.5 के पर सेट हुआ है। आपने इस resistance का वैल्यू निकाल कर देना है कि resistance है ना, चलो निकाल के दो फटाफट। विजय मालव फाइव पॉइंट फाइव ओम, इसका भी 5.5 ही आ रहा है क्या? ये जो यूट्यूब पे बच्चे पढ़ रहे हैं वो जवाब दो। अच्छा, हमारी कल मॉर्निंग में भी क्लास रहेगी, तो मैं मानता हूँ आप लोग छुट्टियां मना रहे हो लेकिन, और त्योहार भी मना रहे हो, लेकिन जो है पूरे समय में एक घंटा निकाल कर तो आप क्लासें देख ही सकते हो। कल हम लोग जो है मॉर्निंग में वापस मिल रहे हैं सेवन थर्टी टू नाइन, ठीक है। ऑनलाइन का यही तो मजा है ना कि हम लोग जो है Mahendra Meena zero point zero one ohm. अच्छा, ये आंकड़े रैंडम दिए गए हैं, इसलिए आंसर आपके पास क्या बड़े डिस्टर्ब से आ सकते हैं, जो मन को विचलित कर सकते हैं। तो कृपया चलचित्रों को बहुत ध्यान से देखें, सावधानी पूर्वक देखें, ठीक है। आपके जो गाइडों में और आपके और जगह में जो क्वेश्चन मिलेंगे ना, उन क्वेश्चंस को बहुत साध कर बनाया गया है। मैंने तो बस लिख दिया, मेरी इच्छा पड़ रही थी तो लिख दिया मैंने यहाँ पे ना, इसलिए ऐसा, और इसलिए मैं रैंडम क्वेश्चन नहीं करवाता। अच्छा मुझे एक बात बताओ, इसमें रेशो कितने का आ रहा है? आप बोलोगे साहब हंड्रेड इज टू वन का आ रहा है, है ना। ये आपके पास कितना आ रहा है सौ, और ये आपके पास आ रहा है एक। क्लियर? अब आप समझना, सौ का मतलब ये है, सौ का मतलब आपके पास क्या है, ये है, है ना। तो एक का मतलब क्या होगा ये आपको बताना है। आप यूं समझना कि जो हंड्रेड है ना, ये हंड्रेड का मतलब आपके पास कितना आ रहा है, हंड्रेड का मतलब वन फाइव जीरो जीरो आ रहा है, है ना। और आपको बताना है एक का मतलब क्या होगा। मैथ में आप पढ़कर आए हो, मैथमेटिक्स आपकी बहुत अच्छी है। आप बताओ जब सौ का मतलब ये है तो एक का मतलब ये होगा कि नहीं होगा? यस सर होगा, है ना। अगर ऐसा है तो आर का मतलब आपके पास क्या है, पंद्रह ओम होगा कि नहीं होगा? ठीक है, तो यस सर होगा। बस हो गया क्वेश्चन सॉल्व यार। मेरे समझ में नहीं आ रही आप जवाब ऐसे टेढ़े मेढ़े उटपटांग कैसे दे रहे थे यार। महेंद्र मीणा 1.5 ओम आ रहा है क्या? क्या मैं गलत हूं? मैंने कोई कैलकुलेशन में गलती की है क्या? कोई बच्चा दो, समझदार सा बच्चा जवाब। विजय मालव का मान आपके पास ये कैसे आया? हा? विजय मालव का जवाब आपके पास ऐसा कैसे आया? कैसे कर रहे हो आप लोग क्वेश्चन? आप देखना, इससे इसका अनुपात जो है वो इससे इसके अनुपात के बराबर होगा, यही सिखाया मैंने आपको। तो आप देखना ये आपके two one one two one zero zero divided by one two one, ठीक है, और किससे, इससे इसका रेशो है ना। तो ये आपके पास कितना हो गया, वन फाइव, वन पॉइंट फाइव के था ना, तो इसको आपके पास चेंज कर दो तो वन फाइव और जीरो जीरो, ठीक है, डिवाइडेड बाई क्या हो जाएगा, आर हो जाएगा। डिवाइडेड बाई आपके पास क्या हो जाएगा, आर हो जाएगा। अब आप देखना यहां से हमने कैंसिल आउट किया तो ये कितना हो गया आपके पास सौ, ठीक है। अब इस भाई को इधर ले आओ और इस भाई को इधर ले आओ, ये आपके पास आर इधर आ गया और ये आपके पास कितना हो गया पंद्रह सौ डिवाइडेड बाई हंड्रेड, और यहां से ये कट गया तो मान आपके पास कितना आ गया पंद्रह ओम। ये समझ में नहीं आ रहा यार, एक भी बच्चे का जवाब सही नहीं आया, ये तो बहुत चिंता की बात है। तुम्हारा सिलेक्शन वलेक्शन होना भी कि नहीं होना? हाँ, होली थोड़ी है कोई, अभी रक्षाबंधन का त्योहार है, हाँ, और तुम रक्षाबंधन के त्योहार में होली मना रहे हो गांव में जाते से। चलो।
आगे बातें करें, है ना, आप इस बात को समझे नहीं शायद, है ना, अभी भी आप जो है शायद कैलकुलेशन की तरफ जा रहे हो। मैं आपसे कह रहा हूं कि कैलकुलेशन इसमें आती नहीं है, मतलब ऐसा कभी भी नहीं आएगा कि आपको बहुत तगड़ा। आप बताओ यार, आपके रेशो कैसे आ रहे हैं? आपके रेशो आ रहे हैं एक, या फिर आ रहा है दस, या फिर आ रहे हैं आपके पास सौ, या फिर आपके पास आ रहे हैं रेशो आपके हजार। आपको सोचो ना यार, क्या ये रेशो ऐसे आ रहा है दो अनुपात तीन, तेरह अनुपात सात, है ना, क्या अनुपात ऐसे आ रहा है आपके तीन अनुपात ग्यारह? अगर ऐसे रेशो आते तो फिर भी मैं समझता कि हाँ यार कैलकुलेटिव क्वेश्चन है, आपको कैलकुलेशन करने की जरूरत पड़ेगी। इसने तो पहले ही कैलकुलेशन खत्म कर दी आपकी, है ना। कैसे दे रहा है, बोले या तो मैं सौ दूंगा या एक बटा सौ दूंगा, या तो मैं दस दूंगा या फिर एक बटा दस दूंगा। तो बस फिर आप वैसे करो ना, आप समझ क्यों नहीं रहे इस बात को। जैसे कि मान लो मैं एक क्वेश्चन आपके साथ और डिस्कस करता हूँ, है ना, एक क्वेश्चन मैं आपके साथ और डिस्कस करता हूँ। मुझे लगता है कहीं ना कहीं कॉन्सेप्ट में थोड़ी बहुत आपके कमी होने के कारण ये न्यूमेरिकल आप जो है वो गलत कर रहे हो। जैसे कि अब अब मैं अब मैं डायग्राम ऐसे नहीं बनाऊंगा, है ना, मैं बार बार सजा सजा के डायग्राम नहीं बनाऊंगा, मैं बड़े गंदे डायग्राम बनाता हूँ, पता है, बिल्कुल ऐसे ऐसे डायग्राम बनाता हूँ मैं, ऐसे ऐसे। अब आप देखना ये आपके पास क्या है, ये मेरा पहला डायग्राम है, ये मेरे पास आपके दूसरा डायग्राम है, ये मेरा आपके पास क्या तीसरा डायग्राम है, ठीक है, ये मेरे डायग्राम हो गए। अभी मैं बहुत सारे न्यूमेरिकल करा दूंगा। अभी मैं आपसे क्या कह रहा हूँ कि यार रेशो है ना, अब देखो ये क्या करेगा, ये इस तरीके से एलिमेंट जोड़ेगा, इस तरीके से एलिमेंट जोड़ेगा। इसमें से क्या करेगा, या तो ये यहां पर वेरिएबल डालेगा या फिर ये यहां वेरिएबल डालेगा, है ना, इसके अलावा ये कुछ नहीं कर सकता, तो इसके अलावा कुछ नहीं कर सकता। अभी अगर यहाँ वेरिएबल डाल रखा है तो इसका मतलब आपको इसका वैल्यू निकालना होगा, यहाँ इसका वैल्यू निकालना होगा और यहाँ इसका वैल्यू निकालना होगा। क्लियर? अभी मान कैसे देगा, सपोज मान लो ये दे रहा है आपके पास क्या है चौंतीस पॉइंट आपके पास सात, ठीक है, और यहाँ क्या देगा, वही थ्री पॉइंट आपके सेवन फोर वैल्यू दे देगा। क्लियर? यहाँ सपोज मान लो इसने कहा कि भैया इस जगह पर मैंने जो है एक मान रखा और इस मान आपके पास कितना है 120 ओम वैल्यू मैंने यहाँ पे सेट की है। अच्छा इधर देख लो, यहाँ पर मान आपको क्या दे देगा, सपोज मान लो इधर दिया इसने कितना ग्यारह सौ, ग्यारह सौ ओम, ग्यारह सौ ओम वैल्यू यहाँ पे रखी, और यहाँ इसने क्या रखा, यहाँ रखा इसने आपके पास कितना 110 ओम, ठीक है। और ये जो सेट हुआ है, ये सेट हुआ है आपके पास 60 ओम पर। यहाँ पर क्या हो सकता है, बोले यहाँ पर जो वैल्यू है वो है आपके पास सपोज टेन थाउजेंड, टेन थाउजेंड ओम, और ये सेट किए मैंने 100 ओम पर, ठीक है। अभी इधर की तरफ, बोले इधर की तरफ वैल्यू जो है वो मेरी आपके पास कितनी है, सपोज 125 ओम है। Find out the value of this, ये आपके पास क्वेश्चन है। अब आप देखना यहां से आप जब क्वेश्चन लगाओगे तो क्या लगाओगे, है ना। आप बताओ इस जगह से अगर मैं बात करूं तो ये मैंने बिंदी बढ़ाई, है ना। अब यहाँ रेशो देखोगे तो देखो ये सारा का सारा आपके पास कटेगा, तो कितनी बार कटेगा आपके पास 10 और 1, है ना। अब आप बताओ दस का मतलब अगर ये है तो मुझे एक का मतलब ये दिखता है ना, दस का मतलब अगर ये है तो एक का मतलब ये है, क्योंकि इससे इसका रेशो इससे इसका रेशो के बराबर है, इसका मतलब इसका जो रेशो है वही इसका रेशो है, इसका जो रेशो है वही इसका रेशो है। तो अगर दस का मान ये है तो एक का मान क्या होगा, बारह। तो आंसर आपके पास कितना हो जाएगा, बारह। ठीक है, अभी देखो यहाँ बात करते हैं, यहाँ पर ये मान कितना हो गया, बोले ये मान आपके पास हो गया दस अनुपात एक। अभी दस एक का मतलब अगर ये है, एक का मतलब अगर आपके पास ये है तो मुझे दस का मान चाहिए ना, तो दस के मान के लिए मैं जीरो लगा दूंगा, तो यहां भी मुझे जीरो लगाना पड़ेगा, तो ये उत्तर आपके पास कितना हो जाएगा, छह सौ। बात समझ में आ रही है ना आप लोगों के? दोबारा देखना, यहां से हम इस, इस रेशो को उड़ाते हैं, ये आपके पास उड़ा दिया। अभी देखो रेशो क्या आया, रेशो आया हंड्रेड इज टू आपके पास वन। अब आप समझना, सौ का मतलब अगर आपके पास क्या है, ये है, तो बताओ एक का मतलब क्या होगा, बोले एक का मतलब ये होगा। तो इस एक का मतलब जो आपके पास होगा वो होगा 1.25 ओम, 1.25 ओम, ठीक है ना। तो आंसर आपके पास क्या है, 1.25 ओम होगा। आई होप आपको चीजें समझ में आई होगी, है ना। और इसी ट्रिक से आपने इस तरीके के सवाल लगाने हैं, है ना।